अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के स्टूडियो में capital smart city में आपको Overseas Central Sector C के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। ये जो सीरीज़ है सेंट्रल की, इससे पहले मैंने सेक्टर ए की वीडियो बनाई है, फिर सेक्टर बी की, फिर सेक्टर सी की। इससे पहले कंपाइल्ड वीडियो भी थी ओवरसीज़ सेंट्रल की, बट इस वीडियो में स्पेसिफिकली सिर्फ सेक्टर सी को डिस्कस करेंगे। सेक्टर सी की ओवरऑल एलिवेशन को, सेक्टर सी के सराउंडिंग में नेबरहुड में जो अम्यूनिटीज़ हैं उनको एक्सप्लेन करूँगा। उसके साथ साथ सेक्टर सी क्यों एक प्राइम लोकेशन का ब्लॉक है, सेक्टर है, क्यों इसकी लोकेशन इतनी अहम है, वो भी एक्सप्लेन करूंगा। इसके साथ साथ अगर देखें Overseas Central Sector E का इंटरचेंज से डिस्टेंस एंड बाकी अम्यूनिटीज़ जो हैं वीडियो में आगे जाकर एक्सप्लेन करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं सेक्टर सी में साइजेस ऑफ प्लॉट किस तरह के प्लॉट हैं। सेक्टर सी जो है लोकेटेड है एक जंक्शन पे, जहाँ पे एक साइड पे 400 फीट की रोड है मेन बुलेवर्ड, और एक साइड पे 350 फीट रोड है, और एक साइड पे लीनियर पार्क है, और ऊपर वाली साइड पे जो रोड है उस रोड की विड्थ बनती है 160 फीट, और 160 फीट जो है वो उसमें एक पार्क भी मौजूद है, लीनियर पार्क। तो दो साइड पे लीनियर पार्क और दो साइड पे मेन बुलेवर्ड्स, यानी 400 फुट रोड और साढ़े तीन सौ फुट रोड। तो कनाल के लिहाज से अगर प्लॉट आपने बाय करना हो तो ये आइडियल लोकेशन बनती है। अब इसकी आइडियल लोकेशन बनने में मैं इंटरचेंज ऑफ डिस्टेंस कंपेयर करूँगा तो इसके मुकाबले में सेक्टर बी आएगा ओवरसीज़ ईस्ट का, हम दोनों का आपस में कंपेरिजन करेंगे, और सेक्टर एफ ओवरसीज़ प्राइम का भी आएगा। मैं जब मैप डिस्कस करूँगा गूगल पे तो मैं इंशाल्लाह वो भी डिस्कस कर दूंगा कि तीनों में आइडियल ऑप्शन कौन सा बनता है। याद रहे कि सेक्टर सी में फॉर एग्जांपल हम बात करें, सबसे पहले स्ट्रीट वाइज बात करें, स्ट्रीट वन पे सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल प्लॉट है छः मरला के, जो मेन बुलेवर्ड की बैक पे आते हैं, और छः मरला के जो कमर्शियल हैं सारे, इनका साइज़ बनता है thirty by forty five square yards में बात करें तो one hundred fifty square yards, और मेन बुलेवर्ड पर जो प्लॉट हैं वो सारे के सारे बनते हैं thirty forty by forty five. तो दोनों एक ही डायमेंशन के प्लॉट बनते हैं, सिर्फ फ्रंट का फ़र्क है। अगर स्ट्रीट वन पे बाकी प्लॉट बात करें तो एक पार्क आता है, और पार्क के अलावा वहाँ पे एज सच कोई एक्टिविटी नहीं है। सी ब्लॉक की सारी लैंड प्रोक्योर्ड है, सी ब्लॉक में कोई लिटिगेशन नहीं है। अभी वहाँ पे सिर्फ कटिंग वाला काम रहता है। जो आपको ये कमरे नजर आ रहे हैं, it means कि स्मार्ट ने लैंड प्रोक्योर कर रखी है, बस उस पर डेवलपमेंट होनी है। सी ब्लॉक और बी ब्लॉक जहाँ से स्टार्ट होता है, इनका डिवाइडर है जो सी और ए ब्लॉक का, वहाँ पर एक वाटर बॉडी है, और वाटर बॉडी से आगे सारा एरिया जो है वो सी ब्लॉक का स्टार्ट होता है, और सी ब्लॉक के बैक साइड पर सारा सिलिकॉन वैली आता है। अब सी ब्लॉक के स्ट्रीट नंबर टू की बात करें, स्ट्रीट नंबर टू पे जो प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी नाइन तक बनते हैं, ये सारे वन कनाल के प्लॉट हैं। स्ट्रीट नंबर थ्री पे बात करें तो plot number one to plot number twenty eight, और अपोजिट साइड पे ट्वेंटी नाइन नंबर से लेकर प्लॉट नंबर फोर्टी सिक्सटी टू तक प्लॉट नंबर बनते हैं। और स्ट्रीट थ्री स्ट्रीट फोर जो है उस पर plot number one to plot number thirty one है, और उसके आगे जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो रिजर्व प्लॉट्स हैं, उनमें एज सच सोसाइटी की तरफ से सेल नहीं किए गए वो mostly mostly plots. Right now जो फुटेज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये सेक्टर सी के ऑपोजिट साइड पे जो 400 फुट रोड वाली साइड है वहाँ से आती है। सेक्टर ई, सेक्टर सी और सेक्टर ई के दरमियान में एक पार्शियल पार्ट है जो लिटिगेटेड है, जिसकी लैंड सोसाइटी के पास नहीं है। अभी आगे जाके वो फुटेज आप देख भी लेंगे, बल्कि इसी एंगल से आपको इसी फ्रेम में नज़र आ जाएगी फुटेज कि वो वाला पार्ट जो नज़र आ रहा है ये लिटिगेटेड नज़र आ रहा है, बाकी जितना पार्ट है वहाँ पर आपको ऑलरेडी ब्राउनिंग प्लस जो कटिंग वाला काम है वो नज़र आता है। ये सामने जो एरिया नज़र आ रहा है यहाँ पर सेक्टर बी अपोजिट साइड पर सेक्टर बी है, इस वाटर बॉडी के साथ सेक्टर बी के इस तरफ जो है ये आपको जो है हाई राइज अपार्टमेंट का प्लॉट है, यहाँ पे रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स बनेंगे, ये उनका प्लॉट है।
बाकी इसके साथ जब बात करें सी, जहाँ पे आपको ये ग्रीनरी वाली स्पेस नज़र आ रही है, ये सेक्टर सी से आगे वाली साइड पे नज़र आती है, यानी कि जहाँ पे सेक्टर ए के अपोजिट साइड पे अगर देखें, यानी सेक्टर ए के सीक्वेंस में जो बनता है एरिया, वो एरिया बनता है। तो ये पार्शल पार्ट है जहाँ पे स्ट्रीट वन और स्ट्रीट टू का लिटिगेटेड है, और इसके साथ जो आगे मेन ग्राउंड या पार्क नज़र आता है वो भी सेक्टर सी में ही इसी पॉइंट पर लोकेटेड है। सेक्टर सी में एक बहुत बड़ा पार्क भी है। अब वहाँ पर क्या अम्यूनिटीज़ देते हैं वो लेटेस्ट स्टेज की बात है। फॉर the time being इस फ्रेम में आपको sector C, sector D, sector E और सेक्टर बी जो है नज़र आ रहे होंगे, और मेन 400 फीट रोड जो है उसका भी फुटेज नज़र आ रही होगी कि मेन 400 फीट रोड जो है वो कितना डेवलप हुआ है। याद रहे कि 400 फुट का जो रोड है वो इंटरचेंज के स्टार्टिंग पॉइंट डॉक्टर इनक्लेव से लेके सेक्टर सी तक मुकम्मल जो बन चुका है। पार्शियल पार्ट पे कारपेटिंग भी हो चुकी है और मेट्रो लेन जो सेंटर में गुजरती है वो मेट्रो लेन भी बन चुकी है। बाकी इसके अलावा सेक्टर सी की लोकेशन के हवाले से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि सेक्टर सी जो है वो एक तरफ से लोकेटेड 400 फुट रोड, 350 फुट रोड और बैक साइड पर सिलिकॉन वैली आता है। सिलिकॉन वैली किस लिए इंपॉर्टेंस है कि पाकिस्तान में किसी भी हाउसिंग प्रोजेक्ट में अगर आप देखें तो जिस तरह यूएसए सेंटर है दुनिया में टेक्नोलॉजी का, टेक्नोलॉजी में यूएसए के अंदर अगर सेंटर देखें तो कैलिफोर्निया, और कैलिफोर्निया में सेंटर देखें तो सिलिकॉन वैली, जहाँ पे आपको एप्पल का हेड ऑफिस, जहाँ पे आपको गूगल का हेड ऑफिस, जहाँ पे आपको जीमेल, सारे ये जो हेड ऑफिस हैं, जितने हेड ऑफिस IT companies के हैं, फेसबुक हो गया, एप्पल हो गया, आपके साथ गूगल हो गया, स्नैपचैट हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इन तरह के जितने हेड ऑफिस हैं सारे वहाँ पे होते हैं। अभी मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन में चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ और उसके बाद आगे जाकर वीडियो में मजीद डिटेल्स एक्सप्लेन कर दूंगा। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है वो इस सेक्टर के हवाले से है, सेक्टर सी के। और सेक्टर सी के अगर मैं स्पेसिफिकली सबसे पहले बात करूँ चार साइड्स की, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी, तो इसके ऊपर नॉर्थ साइड पे 160 फुट का रोड है, नॉर्थ साइड पे 160 फुट का रोड है, main road 160 feet. Right side पे इसके ईस्ट साइड पे आपका मेन बुलेवर्ड है 400 फुट का। ये ग्रैंड एक बड़ा पार्क है, जिस तरह ओवरसीज़ ईस्ट में एक पार्क है 280 कनाल का, इस तरह यहाँ भी एक काफ़ी बड़ा पार्क है। उसके अलावा ये साउथ साइड पे इसके 350 फीट रोड है, जिसकी बैक साइड पे सिलिकॉन वैली है। और इसकी अगर लेट से बात करें हम वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड के इस पे कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट सिविक सेंटर है लीनियर पार्क इस तरफ, और इसके साथ बिल्कुल आपके सेक्टर ए आता है, फिर ring road and then motorway. अगर हम बात करें मोटरवे की, तो बेसिकली सेक्टर सी का ये पॉइंट बनता है, यानी ये सेक्टर सी बनता है, और सेक्टर वी सी का मोटरवे से डिस्टेंस वो भी नोट कर देता हूँ कि प्रॉपर इंटरचेंज से अगर आप 400 फीट रोड से आते हैं, 180 फीट रोड से डिस्टेंस भी कवर कर दूंगा और 400 फीट रोड से भी, ताकि मेंबर्स को अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि सेक्टर सी की एक्चुअल लोकेशन कहाँ पे बनती है। वैसे देखा जाए सेक्टर सी जो है बिल्कुल स्ट्रेट एरो की तरह इसका रास्ता है, एज सच कोई बीच में कन्वर्जेंस नहीं है। 3.99 किलोमीटर बनता है सेक्टर सी के स्टार्टिंग पॉइंट तक, जहाँ पे सेक्टर सी स्टार्ट होता है तो उस पॉइंट तक डिस्टेंस जो बनता है 4.1 या थ्री फोर किलोमीटर पूरा कह लें, तो ये इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है 4 किलोमीटर का। अगर बात की जाए capital smart city की आज की लोकेशन के लिहाज से, ये सेक्टर सी का पॉइंट है, ये आपका इंटरचेंज है, अब दोनों में देखें तो ऐसा कोई डिस्टेंस चार किलोमीटर फील नहीं होता जब आपने चार सौ फुट के रोड पर ट्रैवल करना हो। इवन तो जो आपकी एम टू मोटरवे है वो दो सौ बीस फुट की है, तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब इससे आगे अगर मैं देखता हूँ वन एटी फीट रोड से अगर आप आते हैं सेक्टर सी की तरफ, sector C one eighty feet road से हैं, three point six five kilometre का डिस्टेंस यहाँ भी बनता है। तो दोनों साइड से डिस्टेंस जो है वो इतना ज़्यादा नहीं है, एक तरफ चार किलोमीटर, एक तरफ तकरीबन साढ़े तीन किलोमीटर है। तो I think अच्छे डिस्टेंस के साथ, अच्छी लोकेशन के साथ यहाँ पे प्लॉट्स अवेलेबल हैं। अब आते हैं जी इसके अंदर जो स्पेसिफिकली प्लॉट के साइजेज़ हैं। तो जैसे मैंने पहले वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि सेक्टर सी में सिर्फ और सिर्फ कनाल्स के प्लॉट हैं, एक कनाल के पचास बाई नब्बे, स्क्वायर यार्ड में पाँच सौ गज़ और मरलों में बीस मरले। अब इसके अलावा किसी और कैटेगरी के प्लॉट नहीं है। येस, कुछ corner plot with extra land हो तो ज़्यादा हो सकते हैं, थर्टी सेवन मरला, थर्टी सिक्स मरला, थर्टी फाइव मरला, इस तरह के प्लॉट हो सकते हैं। वैसे तमाम के तमाम प्लॉट्स इस तरफ यही आते हैं। अब दो जो मेन और अम्यूनिटीज़ आती हैं वो ये आता है कि राइट साइड पे आपके चार सौ फुट रोड है, उसको डिवाइड करने के लिए कमर्शियल रोड वन चार मरला और उसके आगे चालीस फुट रोड, चालीस फुट रोड अठारह फीट पार्किंग, अठारह फीट पार्किंग, तो आपका तकरीबन सेवेंटी सिक्स फीट का ये रोड बन जाता है। इस तरफ आएँ तो ये मेन चार सौ फुट का रोड है, इस तरफ तो मुझे कोई एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है। इस साइड जो सेक्टर ए के साथ आठ मरला और छः मरला कमर्शियल्स बनते हैं वो सारे आठ मरला तीन सौ पचास फुट रोड फेसिंग है और उसकी बैक साइड पे जो रोड है जो चालीस फीट प्लस थर्टी सिक्स फीट है, सेवेंटी सिक्स फीट का रोड यहाँ बनता है। तो ये आपका एरिया जो बनता है तकरीबन छः मरला कमर्शियल फेसिंग बनता है। और इसके अलावा यहाँ पे एक रेजिडेंशियल अपार्टमेंट की बिल्डिंग भी है। यहाँ पे जैसे कमर्शियल सिविक सेंटर है, एक मरकज़ होगा यहाँ पे, और यहाँ भी एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग का एक कम्प्लेक्स बनेगा। ये ओवरऑल सेक्टर सी की लोकेशन है। अगर हम बात करें गोल्फ कोर्स की तो सेक्टर सी जो गोल्फ कोर्स है वो मैं डिस्टेंस बता देता हूँ आपको। ग्रैंड जामिया मॉस्क से पहले देखते हैं। ग्रैंड जामिया मॉस्क से सेक्टर सी का जो डिस्टेंस बनता है तकरीबन वन किलोमीटर या one point one five kilometre का, और इसी पॉइंट को आप एक्सटेंड कर लें गोल्फ कोर्स तक तो आपका डिस्टेंस बनता है one point eight four kilometre का, जो कि इतना मेरे ख्याल में ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है। आप गोल्फ कोर्स से तकरीबन दो किलोमीटर के फासले पे हैं, मेन जामिया मॉस्क से तकरीबन सवा किलोमीटर के फासले पे हैं। सारी अम्यूनिटीज़ जो हैं वो काफ़ी हद तक आपको अंडरस्टैंड होगी होगी। बाकी सेक्टर सी का स्पेसिफिकली अगर मैं जाऊँ तो ये नीचे लैंड भी आपको मैं दिखाता हूँ कि नीचे लैंड कैसी अवेलेबल है। अब यहाँ पे कुछ पार्ट लिटिगेटेड लग रहा है, इसमें सिर्फ ये नॉमिनल सा पार्ट है, इस वाला एरिया है जो लिटिगेटेड अभी तक है। बाकी तमाम एरिया जो है वो सारा ब्राउन हो चुका है क्योंकि गूगल पे इमेजेस अपडेटेड नहीं है। तो जब अपडेटेड होंगी तो आपको इसका बेहतर आइडिया मिल सकेगा। By the way sector C पे यहाँ पे जो फिलिंग होगी ये वाटर बॉडी है, स्ट्रीट नंबर फाइव, स्ट्रीट फोर और स्ट्रीट सिक्स पे, और इन पे जो प्लॉट्स पे जो फिलिंग होगी तो ये वाले प्लॉट जो होंगे काफ़ी खर्चा आएगा यहाँ पे जो भी घर बनाएंगे मेंबर्स। वैसे सोसाइटी ने सी ब्लॉक में ओवरऑल ये पार्क की जगह जो है ये भी सारा एरिया ब्राउन है, ये भी ब्राउन है, सिर्फ सी सेंटर का पार्ट है थोड़ा सा वाटर बॉडी अपनी जगह मौजूद है, ये बना नहीं है। बाकी तमाम एरिया जो है ऑलरेडी बन के कंप्लीट हो चुका है। Well viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।